हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर लेके आया हूँ साइंस टॉप 25 क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके सभी परीक्षाओं के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर हम आते हैं वन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निर्वात में प्रकाश की चाल लगभग बराबर होती है। तो निर्वात में प्रकाश की चाल तीन गुणे टेन टू पावर एट मीटर प्रति सेकेंड होती है, जो कि ऑप्शन में दिया गया है हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। प्रकाश एक साल में किलोमीटर यात्रा कर सकता है, कितना किलोमीटर यात्रा कर सकता है? तो दोस्तों प्रकाश वर्ष लंबाई की मापक इकाई है और ये लगभग 10 ट्रिलियन किलोमीटर के अंदर होती है। और अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के अनुसार प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में तय किया जाता है। और यदि आपसे पूछ दिया जाए कि एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार एक नौ दशमलव चार छः एक गुणे टेन टू पावर बारह किमी। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर अर्थात दस ट्रिलियन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। कह रहा है क्वेश्चन की निर्वात में एक माध्यम में प्रकाश की गति के अनुपात को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों किसी पारदर्शी माध्यम का अपवर्तनांक प्रकाश की निर्वात में चाल का अनुपात होती है और जब प्रकाश की किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो आपतन कोण के जया अर्थात साइन व अपवर्तन कोण के जया अर्थात साइन के अनुपात के माध्यम प्रकाश के सापेक्ष द्वितीय माध्यम का अपवर्तनांक कहते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर अर्थात रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो यहाँ पर डी बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। कह रहा है क्वेश्चन कि जिस सामग्री से रोशनी अर्थात लाइट पारित हो सके को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ट्रांसपेरेंट या पारदर्शी सामग्री से प्रकाश आर पार हो सकता है, जो कि यहाँ पर हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर अर्थात ट्रांसपेरेंट। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस रंगीन प्रकाश की आवृत्ति सबसे कम है? तो दोस्तों लाल रंग की आवृत्ति जो होती है सबसे कम तथा बैंगनी रंग की आवृत्ति जो होती है सबसे ज़्यादा होती है। एवं लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सर्वाधिक होता है तथा बैंगनी रंग का जो तरंगदैर्ध्य होता है सबसे कम होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे। कह रहा है क्वेश्चन कि किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? तो दोस्तों मैंने आपको अभी बताया कि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक तथा बैंगनी रंग का जो तरंग दैर्ध्य होता है सबसे कम होता है। तो यहाँ पर पूछ रहा है सबसे कम, तो यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर अर्थात बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य जो है सबसे कम होता है।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे। कह रहा है क्वेश्चन कि उत्तल दर्पण का प्रयोग किस में किया जाता है? दोस्तों उत्तल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब आभासी एवं वस्तु से छोटा एवं सीधा होता है, अर्थात उत्तल दर्पण में काफ़ी बड़े क्षेत्र की वस्तु का प्रतिबिंब छोटे क्षेत्र में बन जाता है। इससे स्पष्ट होता है कि उत्तल दर्पण के दृष्टि से क्षेत्र अधिक होता है और इसका उपयोग मोटर गाड़ियों में चालक के बगल से पीछे के दृश्य को देखने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पे। कह रहा है क्वेश्चन की वाहनों में अपनी व्यापक दृष्टि क्षेत्र के लिए कौन सा दर्पण पीछे देखने के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों मैंने आपको अभी बताया कि जो पीछे देखने में प्रयोग होता है वो आपका कौन सा दर्पण होता है, तो उत्तल दर्पण होता है, जो कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन में दिया जो दिया गया ए अर्थात कन्वेक्स, जो कि यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर नौ पे। कह रहा है क्वेश्चन की बाई फोकस लेंस का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों बाई फोकस लेंस का आविष्कार अमेरिका के वैज्ञानिक बेंजामिन फ्रैंकलिन ने किया था। ठीक है, निकट दृष्टि के साथ साथ दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति दीर्घफोकसी लेंसों वाले चश्मे का उपयोग करता था करता है और इससे ऊपरी भाग का दृष्टि के लिए उपयुक्त उत्तल लेंस बना होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर अर्थात बेंजामिन फ्रैंकलिन। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि कॉन्टैक्ट लेंस सामान्य रूप से किससे बनते हैं? तो दोस्तों कॉन्टैक्ट जो लेंस होते हैं वो आपका सिलिकॉन हाइड्रोजेल से बनते हैं, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। कह रहा है क्वेश्चन कि लेंस के पावर को किस में मापा जाता है? तो दोस्तों लेंस की क्षमता को हम डायोप्टर में मापते हैं और उत्तल लेंस में जब प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष से समांतर में चलती है हुई लेंस पर आपतित होती है तो ये लेंस अपवर्तन के पश्चात उन किरणों के मुख्य अक्ष की ओर मोड़ देता है और अवतल लेंस इन किरणों को मुख्य अक्ष से क्या करता है, दूर हटा देता है। ठीक है, इन दोनों को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पे। कह रहा है क्वेश्चन की सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी खाली स्थान है। तो दोस्तों सामान्य आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी जो है 25 सेंटीमीटर है और वह अल्पतम दूरी जिस पर रखी हुई वस्तु को नेत्र बिना किसी तनाव के सुस्पष्ट देख सकता है उस नेत्र का निकट बिंदु अथवा सुस्पष्ट दर्शन की अल्पतम दूरी कहते हैं। और यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया हमारा सी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। कह रहा है क्वेश्चन कि एक चम्मच जो टेढ़ा दिखता है किसका उदाहरण है? तो दोस्तों प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करते समय दूसरे माध्यम की सीमा पर अपने रेखीय पथ से विचलित होने की घटना को हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। और ये घुमाकर क्वेश्चन हमसे वही पूछ रहा है।
तो यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर डी अर्थात केंद्र बिंदु होता है। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पे। कह रहा है क्वेश्चन कि हमें घास का रंग हरा दिखाई देता है क्योंकि, रीजन पूछ रहा है क्यों दिखाई देता है। तो दोस्तों प्रकाश किरणें जब वस्तुओं पर पड़ती है तो वे वस्तुएं परिवर्तित होकर देखने वाले की आंखों में प्रवेश करती है और वस्तु दिखाई देने लगती है। वस्तुएं प्रकाश का कुछ भाग परिवर्तित करती है तथा कुछ भाग अवशोषित करती है और प्रकाश का परिवर्तित भाग ही वस्तुओं का रंग निर्धारित करता है। जैसे कि गुलाब की पत्तियां हरे रंग तथा पंखुड़ियाँ लाल प्रकाश के परिवर्तित करने के कारण ही आपकी हरी एवं लाल दिखती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हम मारेंगे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात यह हरे रंग के प्रकाश को वापस हमारी आंखों पर क्या करता है, परिवर्तित करती है। तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। कह रहा है क्वेश्चन कि दो प्राथमिक रंग लाल और नीले के मिश्रण से कौन सा सेकेंडरी रंग प्राप्त होता है। तो दोस्तों नीले, लाल एवं हरे रंगों में उपयुक्त मात्रा में मिलाकर अन्य रंगों को प्राप्त किया जा सकता है। इन्हें हम प्राथमिक रंग भी कहते हैं। लाल और नीले के मिश्रण से आपका मेजेंटा रंग प्राप्त होता है, जो कि ऑप्शन में हमारा दिया गया सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे। कह रहा है क्वेश्चन कि रंगों के निम्नलिखित समूहों में से किस समूह के रंग सामान्यतः प्रकाश के प्राथमिक रंग के रूप में जाने जाते हैं? काला, सफ़ेद, लाल। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको ऊपर बताया था कि जो आपके प्राथमिक रंग के अनुसार आपके आते हैं वो आपका कौन सा रंग होता है, नीले, लाल और हरे। यहाँ पर जो हमारा दिया गया ऑप्शन नंबर बी ये बिल्कुल करेक्ट दिया गया, लाल, हरा और नीला। क्लियर हो गया दोस्तों। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। कह रहा है क्वेश्चन की प्रिज्म क्या करता है। जो प्रिज्म होता है दोस्तों वो क्या करता है। तो दोस्तों सूर्य का प्रकाश जब किसी प्रिज्म से गुजरता है तब अपवर्तन के कारण प्रिज्म के आधार की ओर झुकने के साथ साथ विभिन्न रंगों में प्रकाश में बढ़ जाता है, उसको हम क्या कहते हैं, प्रिज्म कहते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि यह प्रकाश को उसके मार्ग में क्या करता है, अपवर्तित करता है, जो कि यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन दिया गया बिल्कुल करेक्ट आंसर। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे। कह रहा है क्वेश्चन की ज, जब जल की बूंदों से खाली स्थान होकर इंद्रधनुष बनता है। तो दोस्तों इंद्रधनुष पहले तो बनने का कारण जान लीजिए। तो दोस्तों पूर्ण आंतरिक परिवर्तन तथा अपवर्तन है। इंद्रधनुष हमेशा सूर्य के विपरीत दिशा में दिखाई देता है और ये आपका प्राय पश्चिम में सूर्यकाल पूर्व दिशा में ही आपका दिखाई देता है। और इंद्रधनुष के आपके दो प्रकार होते हैं, पहला आपका होता है प्राथमिक और दूसरा दूसरा होता है आपका द्वितीयांक होता है। ठीक है, तो इनको भी आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात प्रकाश का प्रतिबिंब एवं अपवर्तन। तो यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे। कह रहा है क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प फाइबर ऑप्टिक्स का प्रयोग नहीं है? तो दोस्तों बालों के समान बारीक कांच के तारों से प्रकाश को आगे भेजने का तकनीकी को हम फाइबर ऑप्टिक्स कहते हैं और ये तार जिन्हें ऑप्टिक्स फाइबर कहते हैं ये कांच अथवा पारदर्शी प्लास्टिक, क्वांट्रीट, नाइलॉन और पेट्रॉन से बनते हैं। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, विद्युत उत्पादन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हम करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस पे। कह रहा है क्वेश्चन के निम्नलिखित में से हीरे की चमक किसका योगदान नहीं है? तो दोस्तों जब आपतित कोण को क्रांति कोण से और बड़ा कर दिया जाता है तो किरण पुनः उसी माध्यम से लौट जाती है जिस माध्यम से चली थी, अर्थात इसी घटना को हम पूर्ण आंतरिक परिवर्तन कोण कहते हैं। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात हरे व निम्न अपवर्तक सूचांक। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आप करेक्ट मारेंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे। कह रहा है क्वेश्चन के निम्न में से किन मामलों में पूर्ण आंतरिक परिवर्तन हो सकता है? तो दोस्तों देखिए, जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो अपवर्तित किरण अर्थात अभिलंब से दूर हटती जाती है, जैसे कि आपतन कोण का मान बढ़ता बढ़ाते समय अपवर्तित किरण अभिलंब से दूर हटती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी अर्थात हीरे से हवा में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि सूरज की रोशनी को उसके संगठन रंगों में कौन सा विभाजित कर सकता है? तो दोस्तों देखिए, सूर्य का प्रकाश जब किसी प्रिज्म से गुजरता है तो अपवर्तन के कारण वह सात रंगों में आपका विभक्त हो जाता है, V I B G Y O R K यहाँ पर हो जाता है। ठीक है, ये आपका जो ऑप्शन में दिया गया है ऑप्शन नंबर ए अपवर्तन, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पे। कह रहा है क्वेश्चन कि सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों सूर्य को देखने के लिए हिलोस्कोप का प्रयोग किया जाता है और यह एक प्रकार का सौर दूरदर्शी है जो कि किसी चुने हुए तरंगदैर्ध्य में सूर्य को देखने के लिए उपयोग में आता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा हो जाता है। क्वेश्चन नंबर आते हैं चौबीस पे। कह रहा है क्वेश्चन, रेले से दिखाया कि बिखरे हुए प्रकाश की तीव्रता खाली स्थान तरंगदैर्ध्य के खाली स्थान पावर के अनुपात में होती है। तो दोस्तों रिले के अनुसार बिखरे हुए प्रकाश की तीव्रता तरंगदैर्ध्य के चतुर्थ का घात के व्युत्क्रमानुपाती हो जाती है, जो कि यहाँ पर हमारा ऑप्शन में दिया गया ए ऑप्शन विलोमत, अर्थात यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, विलोमत और चौथे, अर्थात यहाँ पर आपका विलोमत फील होगा और यहाँ पर आपका चौथे फील होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे। कह रहा है क्वेश्चन के वास्तविक सूर्योदय में दो मिनट पहले सूर्य दिखाना और वास्तविक सूर्यास्त में लगभग दो मिनट बाद तक सूर्य दिखने के कारण ही लिए ये किसे जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? तो दोस्तों सूर्योदय के समय सूर्य क्षैतिज के नीचे हो जाता है और जब वह दिखाई देता है तो वह सूर्यास्त के समय सूर्य क्षितिज से नीचे चला जाता है, अर्थात वह वास्तविक में अस्त हो जाता है तब कि वह दिखाई देता है और यह वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण होता है। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, वायुमंडलीय अपवर्तन यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा दिया गया है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी क्वेश्चनों के साथ।